इन्सान चाहे लाख कोशिश कर ले लाखों गजन चुम्बनी इमारतें बना ले चाहे कुछ भी बना ले पर वो नेचर से ज़्यादा खुबसुरत और सुखदाई नहीं हो सकती जियां दोस्तों तो जैसा आप सब लोग जानते हैं मैं एक नेचर लवर इंसान हूं नेचर के बीच में रहना मुझे पसंद है और मदर नेचर के बीच में घूमना करना मेरी होदी है वेसी के चलते मैं आपके लिए लाया हूँ एक और नई वीडियो अपनी और इस वीडियो में मैं आपको एक और बहुती खुबसूरत जगा दिखाने वाला हूं मदर नेचर की और इस जगा को मेकलरेन फॉल्स के नाम से जानते हैं यह पर काफी कुछ है देखने लायक अभी मैं जश्ट अवाइब हुआ हूँ तो अभी मैं आपको लेके चलूँगा यह पूरा पाक दिखा हूँगा एक्षब पाक जगे अब वाटरफोल्स भी है आप बर्ड्स भी देख सकते हो बहाँ साई नेचर ब्यूटी है अभी चलते है इस वीडियो की शुरूवात करते हैं और मैं आपको दिखाता हूँगा एक डिएंट पार्ट अफ दिस पाक आप दोस्तों आज की वीडियो में असाथ देने वाले हैं जावात दिलनों की दड़कन मिस्टर गुलाटी तो गुलाटी साफ कईसा लग रहा आपके अपर आपके अपर इस अग्रेया कर दूसरी बार आए हैं सक्षाना जी के साथ जखेना जी पिछली बार ठक गे थे चला नी जारा थो नचे तो तो देखो मेरे विवर बता देंगे कि हाँ भी ठकने वाले हैं कि निए शुक्सिना साहब आप अपनी बात करो आप मेरा साथ इसली ये सक्षेना जी आज आपे लेकर आए देखने के लिए बाकि रात को सक्ष पूरी दिखाने वाला ये शोर है और दोस्तों ये जो आप सामने देख पा रहे हैं ये है लेक मेकलरेन ज्यादा बड़ी लेक नहीं है छोटी सी लेक है बट यहां पर काफी बर्ड लाइफ देखी जा सकती है डक्सें स्वांसें और भी बहुत सारी बर्ड सें लेक किनारे बहुत ही सुन्दर ट्रैक बनाया हुए है नहोंने इस पूरी जगा को घूमने के लिए इसमें कोई शक नहीं है कि जगा को बहुत अच्छी तरह मेंटेंड किया गया है एकदम साफ सुत्री जगा है और फैमिली वेकेशन के लिए ये बहुत अच्छी जगा है अगर आपको पिकनिक के लिए आना है सारा ही तरह की फसलेटीज हैं यहां पर केमपेण भी आपर कर सकते हैं टोलेट बाथम सब कुछ है यहां पर देखो गुलाटे साब भाग भाग के मेरे को कवर करने कोशिश कर रहे हैं को यह पता नहीं है कि इनके बस की बात नहीं है अब दोस्ते एक साइन आ गया यह पर इपतारा की लेक साइट रैक पच्चेस मिनट देड़ किलमेटर लगबग वाटर फोल ट्रैक इस तरफ तीन मिनट ग्लोब ओम्स सेवन मिनट्स पान्सों मेटर लगबग साड़ी चाड़ सुमेटर तो फिलार आपने वाटर फोल देखने चलते हैं जो कि यहां का में अट् अट्रैक्शन है प्लाटी साब से रिवीज लिते हैं बिल्कुल लो लटी सब इस जगह को देखे आप क्या बोलोगे कैसा मैसूस हो रहा आपको रिलेक्स फील करो अपना आराम से बैठे रहो यहां पर दो-चार गिंटे जैसे सक्षाशनाजी का श्रीट ठक जाता तो यहा ये गुलाटे जाव जैसे तो बहुत कुछ कहते हैं इनका क्या बुरा मानना और क्या सीरिस लगना पर हाँ अगर आपको वाक करने का शौक नहीं है ज्यादा वाक परना पसंद नहीं है तो आप ये वाटरफॉल के पास बिल्कुल अपनी गाड़ी ला सकते हैं यहां तो भी तार्क में बहुत सारी कार पार्क्स हैं तो आप कहीं पर भी आके पाक कर सकते हो और हर देगा ट्वलेट है तो आप यह देखिए कि पीछे लिखा हुआ है वाटरफॉल ट्रैक अभी आमको उदर जाना आगे और वाटरफॉल आपको दिखानी है तो फिलाल चलते हैं इसी पे और वाटरफॉल दिखाते हैं आपको बहुती शानदार बश्वक है दोस्तों यह देखिए यह है यहां का वोटरफॉल आप यह देखिए दोस्तों की पानी कितना साफ है जर्मे का एक दम क्रिस्टल क्लीर पानी है तो दोस्तों मुझे तहां पर आके बहुत अच्छा लगा बहुती रिफ्रेशिंग जगह है वेली नाइस और ट्रैक बहुत अच्छा है और ऐसा नह अगर आपको वाग करनी है तो यह काफी लंबी वाग हो सकती है अगर आप स्टाटिक में का पाक कर दो लेकिन अगर आप चाहो तो हर जगह का पाक है कहीं पी भी पाक करके आप ऐसी लोकेशन पर आ सकते हो रोत्रवा से 70 किलोमेटर के डिस्टन्स पे है परंगा से यह को 10- दिल से बताना वाटरफॉल देख के आपको मजा आया कि नहीं एक तवही ना लंडा बना बात के अस्ता बहुत मेरा मन करता है मैं इसकी इस वाटरफॉल में दखा मार दूँ पर वाटरफॉल इतना दूगा है नहीं कि अम उसमें दूब जाएंगे तैरना बैसक चाहें नहीं इतना क्रिस्टल क्लियर पानी आगा का ताजा पानी का पानी है तो फिलाल यह तु था वाटरफॉल अभी हम इस जगा को तड़ा और एक्स्पोर करेंगे आपके और हमारे एंटर्टेन के लिए क्योंकि जगा बहुत खुबशूरत है तो मेरा मन है आज मैं कुछ गंटे दया पे करने वाड़ा ही हूँ अभी निकाव ट्रैक है एंड ग्लोव ओम्स ट्रैक तो गलाटी साब कौन सा ट्रैक करना पसंद करोगी हम यह आ जाएंगे निकाव ट्रैक है दस मिनिट और हम इसमां पांच मिनिट पर जाके दिनाएंगे हाँ चली है सारा कुछ देखके जाएंगे कुछ भी नि छोड़ने वाले आम यह आपे है अगर दोस्तों टाइमिंग का ख्या रखिएगा चेक कर किया ना टाइमिंग क्योंकि इसका ऑपनिं क्लोजिंग टाइम है नॉमली जो आफिस हावर्स होते है वह ही है नो से पांच आड़े पांच इन डिकाव ट्रैक डाइसों मिट्र बताया था पर उनको यह भी बताना चीए कि साही सीडी है ही यह मारे गुलाटे साथ साथ लग गया है जो अपने आपको बताते थे कि मैं भाणने जरूर साथ मेलाए हैं नहीं है तो फृण टा दिकाओने ग्यान दुता है कि यह जो आफां करोके फिया है यह जो आप कर रही है है साह् तो गहर भी लेता है इनसान अंने सांस लेरा आप सांस खीत नालग लग होता है तपहेँ हम नहीं नहीं आए है अ अच्छा मे पता नहीं है चलो कोई बात नहीं है वाकि जाला तो कर आप हाँ अचा पाणि जरूर साथ मेला है हुआ पुफ तर दिन ने गर्मी आगी पूरी कि अचे है अचे दाइसमेटर बताया ता डाइसमेटर है ज्यादा दोखा कर दिया और आप यहां से विव देखिए क्या शानदार विव है तो जैसा कि आपने देखा कि निकाउट ट्राक तो किसी की प्रापटी की पास है खतम हो रहा है और यह पूरा कर लिया हमने आप दोस्तों अब हम चलेंगे गलोव वोम ट्राक की तरफ देखते हैं इस ट्राक पर हमको क्या कुछ देखने को मिलता है तो दोस्तों यह था गलोव वोम ट्राक फिलाल दिन में तो गलोव वोम निजर नहीं आते रात को मैंने देखा कि हाँ जगा जगा पे जैसे की मिट्टी में छूट-छूटे से छेद हैं वहाँ पे शायद गलोवुम रहते हैं और रात को वहाँ पे आपको देखने को मिल जाएंगे क्यों किक्ली मैं आपको दिखा देता हूँ किस जगा की बात कर रहा हूँ जिसे कि यह जो जगा है ऐसी जगा पर वाम्स रहते हैं पेड़ों के अंदर तो अगर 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 आप यह बाइचांस शाम को करते हो क्योंकि साड़े पांच तो जो जाता है अब आतार इसका नाम ग्लोब उम है यह वाके यह पर आप ग्लोब उम देख सकते हो आपने टू अगर है तो आपको डार्क में इदर आएंगे दिन में तो नहीं आएंगे निदर क्योंकि उन कितनी शाइन नहीं होती है कि दिन में भी शायन कर सके बट यह जो ग्लोब उम ट्रैक है यह लूप ट्रैक है हम अभी यह इदर है वाटरफोल ट्रैक से गए थे और वाटरफोल से होके घुम के हम वापस कार पार्प इस तो गूलाटी साहब बोल रहे हैं कि अबlla श्रहीं के तरफ चलेगए अब करेंगे हम ऑए वोग जाएंगे सक्साना जी कह रहा है स्वाइकार जाएंगे अब बताओ कैसे जाना थी है हमारे वीवर जानते हैं कि सक्सेना साब की चोईस क्या है आप ये देखिए दोस्तों कि बाबी क्यों की फेसलेटी दे रखी है यहां पर बाबी क्यों है और साथ में ही टैप भी लगी हुई है तो पूरा परवंध है अगर आपको यहां पर आपके पिकनिक करनी तो और यह देखिए साथ में टेबल एंचेर और उसके साथ में मस्त लेक व्यूव तो चलिए दोस्तों अब मैं आपको लेके चलता हूं यहां कि जो में वाटरफोल है उसकी तरफ वेल उसको चलते हूं यहां पर तीन चार घंटे हो गए है और नो डाउट मैंने अपने दिन को पूरा इंजोई किया यहां पर कोई डाउट नहीं है बहुत यह अच्छा लगा इसको बोलते हैं वेल स्पेंट डे यह देखिए दोस्तों यह है मेकलरेन फॉल्स अभी फिलालिस ब्रिज को क्रॉस करके उस तरफ चलते हैं और देखते हैं यह फॉल खा एक्सेस हो कहीं तो मेरा भॉत मन है कि मैं इसके पास जाओं यह देखिए दोस्तों काफी सारी यह पे वाटरफॉल्स हैं तो दोस्तों यह है मेकलरेन फॉल्स बेहदी खुबसूरत है वह अजिस बिखरों भाल भी फिलाल नीचे जानेया कोई प्रॉपर अक्सर्स नहीं है डेंजर है साइन लगे और फुडा इतने भी ऑट से सारे बेट तो फिलाल मैं कोई भी रिसक लेने के मोड में नहीं हूं बुलाती साब से पुछ लिते हैं गुलाती साब आपको रिसक नहीं लेंगे, रोख भी बेट है, रास्ता भी नहीं है, रिस्क नहीं लेना चाहिए, रिस्क नहीं लेंगे, लेकिन मैं अभी ब्रोंच इसके शॉट लेने वाड़ा हूँ, होफुली आपको इस शॉट बहुत पसंद आएंगे युर्ण सक्तमवाइब से जबपने पर वाड़ा हूँ, दो खाहिए, रिस्क नहीं है, दो एई over लेकिन मैं तॉट भी बाली कर्णे से अज़ कर दो झाल झाल